Doggy, come here, come here. Snowfall, snowfall, doggy, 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 doggy. Yes. Oh, snowfall in Manali. Friends, ये देखिए लाइव snowfall Manali, कितना सुंदर लग रहा है। जहां तक देखिए आपको snow ही snow मिलेगी। आज इकतीस जनवरी का दिन है। Manali पूरी तरीके से snow से वाइट हो चुका है। आज सुबह नौ बजे से जो snow पड़ना शुरू हुई है तो अभी तक पड़ रही है। देखिए आप Manali कितना ज़्यादा snow हो गई है। ये देखिए कार के ऊपर, पेड़ों में, हर जगह snow ही snow है। सुबह से ही Manali में हैवी snowfall शुरू हो चुकी है और अभी भी चली रही है हैवी snowfall. मैंने सोचा दोपहर का समय है, चलिए बाहर निकलते हैं। देखिए कुछ ऐसा नज़ारा तो हो चुका है ऑलरेडी। मैं फ्रंट के कैमरे से कुछ कैप्चर करता हूँ। ये देखिए तो फ्रेंड्स तीन बज गए हैं दोपहर के और देखिए अभी भी snowfall कंटिन्यू हो रही है। थोड़ा फिसलन ज़रूर हो गई है। ये देखिए कार के ऊपर कैसी snow जम चुकी है, एकदम फ्रेश वाली snow है दोस्तों। ये देखिए ये बोतल को भी नहीं छोड़ा है। जहाँ देखिए snow ही snow है। बाकी हाँ, Manali एकदम स्वर्ग की तरह सुंदर दिख रहा है। जहाँ देखिए दूर दूर तक snow ही snow और अभी भी snowfall हो ही रहा है। दो महीने से लोग इसी दिन का, या कह सकते हैं आप इसी पल का ही इंतज़ार कर रहे थे और फाइनली ये पल आ गया है। अप्रॉक्स अगर आप देखेंगे तो चार इंच तक की snowfall Manali में हो चुकी है और बाकी सोलांग में मेरे हिसाब से एक फुट से ज़्यादा की snow हो गई होगी। दोस्तों बस इतना ज़रूर कहूँगा कि snow में एंजॉय करना एक बात है, लेकिन आपको snow के टाइम में सावधानी भी रखनी पड़ती है, क्योंकि आप ये देखें रोड की क्या कंडीशन हो गई है। दोस्तों सुबह Manali में एक जना गिर चुका है और उसको काफ़ी चोट लगी है। सो अगर आप snow के टाइम में आ रहे हैं तो थोड़ा सावधानी भी रखें।
अदरवाइज़ आपको चोट भी लग सकती है। ये देखिए लाइव snowfall Manali, स्वर्ग सा सुंदर हो गया है Manali एकदम। बाकी हाँ दोस्तों, ये जो आप रोड पे देख रहे हैं ये बहुत ज़्यादा फिसलन हो गई है। सो जो भी इंसान Manali में snowfall का एंजॉय करने के लिए आ रहा है वो सावधानी भी ज़रूर बरते, अदरवाइज़ उसे चोट भी लग सकती है। देखिए Manali एकदम स्वर्ग के जैसा सुंदर हो गया है। पेड़ों में, घरों की छत के ऊपर, रोड, हर जगह snow ही snow आपको देखने को मिलेगी। अगले तीन से चार दिन तक Manali में ऐसा ही मौसम बना रहेगा। जो भी लोग Manali आ रहे हैं snowfall का और snow का पूरा एंजॉय करें। देखिए आज इकतीस जनवरी के दिन Manali स्वर्ग सा सुंदर हो गया है। और क्या चाहिए आपको दोस्तों, ये देखिए चारों तरफ snow ही snow हो गई है और लाइव snowfall भी हो रही है। आप देखें मेरे रेनकोट पे कितनी ज़्यादा snow गिर रही है। यही है Manali की सुंदरता, शायद इसीलिए Manali को स्वर्ग कहा जाता है। Manali बहुत ज़्यादा सुंदर हो जाता है जब snow गिरती है। ये देखिए मेरे पीछे क्या नज़ारा है Manali का दोस्तों, फ्रेश snow. ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, एंजॉय करिए आप भी, आइए Manali. बाकी अगर आपको Manali आ रहे हैं और आपको होटल से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो मैं आपको अपना कांटेक्ट नंबर दे दे रहा हूँ, आप मुझे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए बनाता रहूँगा आप लोगों के लिए आगे भी और भी व्लॉग्स, क्योंकि Manali में अगले दो से तीन दिनों तक तो बहुत ज़्यादा snow गिरनी है। आप कंटिन्यू वीडियोस को देखते रहिएगा। और दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप लोग का प्यार मिलता रहे, बस मैं भी खुश होता रहूँगा। चलिए friends, thanks for watching Indian Diary. We will meet once again soon. Keep watching. भाई साहब snowfall हो गई भाई, कैसा लग रहा है दोस्त?
हो गई। अरे बहुत मजा आ गया, सही टाइम पर हो गई।
बस ब्रदर।